नमस्कार दोस्तों, तो स्वागत है आज की एक और nfo update की वीडियो में। देखिए, nfo update की वीडियो में ला नहीं पा रहा था क्योंकि यार कोई नया nfo आ ही नहीं रहा था। कोई अच्छा और नया nfo आए तो आपके लिए बनाने में थोड़ा अच्छा भी लगता है। तो एक ऐसा nfo आ चुका है जो कि आ रहा है हमारा टाटा म्यूचुअल फंड हाउस की तरफ से। जो nfo है उसका नाम है Tata india innovation fund. अब इनोवेशन का नाम सुनते के साथ ही आप समझ गए होंगे कि भैया कौन सा किस तरीके का ये फंड होने वाला है, किस तरीके का nfo होने वाला है। डिटेल में बात करेंगे, बहुत ज्यादा डीप पे बात करने वाले हैं, आपको पूरी चीज समझाने वाला हूं कि एक्चुअल में ये है क्या। ठीक है दोस्तों, तो शुरू करते हैं आज की वीडियो को। मैं हूं आपका दोस्त तरुण और स्वागत करता हूं आज की एक और वीडियो में। देखिए, सबसे पहली बात, ये जो nfo है ये लॉन्च होने वाला है आपका 11 नवंबर को। इस चीज का आप ध्यान रखिएगा, 11 नवंबर से 25 नवंबर तक इसकी डेट है लॉन्चिंग की। तो अभी आपके पास 3-4 दिन है, मतलब माइंड में करने के लिए। अगर आपके पास डीमैट अकाउंट वगैरह नहीं है तो खुलवाने के लिए आपके पास है अभी समय। सबसे पहले बात शुरू करते हैं, इसका जो एनएवी होने वाला है वो होने वाला है दोस्तों 10 रुपए। जैसे कि सारे nfo जो होते हैं हमारे 10 रुपए पे लॉन्च होते हैं, तो ये nfo भी 10 रुपए पे लॉन्च होने वाला है। इसका जो नाम है पूरा वो है Tata India innovation fund. Direct plan और रेगुलर प्लान दोनों लॉन्च होंगे, डायरेक्ट ग्रोथ और रेगुलर प्लान। देखिए, आपको किसके अंदर इन्वेस्ट करना है उस चीज का आप ध्यान रखिए। आपको इन्वेस्ट करना है डायरेक्ट ग्रोथ के अंदर, क्योंकि उसके अंदर आपको कम से कम 2 से 2.5% एक्स्ट्रा रिटर्न मिलेगा। रेगुलर प्लान में करेंगे तो आपको भैया रिटर्न्स कम मिलेंगे और लॉन्ग टर्म में आपको आराम से लाखों रुपए का नुकसान होने वाला है। आगे चलते हैं, ये एक ओपन एंडेड फंड है, आप कभी भी इसके अंदर एंट्री कर सकते हैं, कभी भी एग्जिट कर सकते हैं, किसी भी तरीके की प्रॉब्लम नहीं होने वाली। लेकिन अगर आप 90 दिन से पहले एग्जिट करते हैं, इस चीज का ध्यान रखिएगा, अगर आप 90 दिन से पहले एग्जिट करते हैं तो आपके ऊपर 1% एग्जिट लोड की चोट पड़ेगी, आपको एग्जिट लोड का नुकसान होगा आपको। अगर आप आज इन्वेस्ट करते हैं मान लीजिए और 90 दिन से पहले पैसा आप कहते हैं भैया मुझे तो निकालना है, तो 1% एग्जिट लोड आपको देना होगा। एक उसके बाद 90 दिन के बाद जो एग्जिट लोड है वो है 0%। देखिए, म्यूचुअल फंड्स के अंदर सबसे बड़ी खास बात यार यही होती है, आप कभी भी इसके अंदर एंट्री करो, कभी भी एग्जिट करो, किसी भी तरीके की रोक टोक नहीं है। 3-4 दिन लगते हैं पैसा अकाउंट में आने में, आप विड्रॉ करेंगे उसके बाद 2-3 दिन में आपके अकाउंट में पैसा आ जाता है। लेकिन जो हमारे दूसरे इंस्ट्रूमेंट्स होते हैं, पीपीएफ हो गया आपका, जो पेंशन वगैरह प्लान होती है या कोई दूसरे होगा, उसके अंदर 15-15 साल के लिए ना उसकी लाइबिलिटी होती है, माफ कीजिएगा वैलिडिटी होती है, भाई 15 साल से पहले आप निकाल नहीं सकते, कुछ नहीं कर सकते। मतलब पीपीएफ हो गया आपका, और हमारा जो पेंशन प्लान है वो हो गया, और इसके अलावा बहुत सारी चीजें हैं इसी से रिलेटेड, कोई 5 साल के लिए, कोई 3 साल के लिए, सबके अंदर यही प्रॉब्लम है। लेकिन म्यूचुअल फंड्स के अंदर इन सब चीजों का फायदा रहता है। आगे चलते हैं, बात करते हैं मिनिमम इन्वेस्टमेंट की और मिनिमम एसआईपी की। तो देखिए, मिनिमम इन्वेस्टमेंट है इसके अंदर 5,000 रुपए। अगर आप इसमें इन्वेस्ट करते हैं तो आपको मिनिमम 5,000 रुपए इन्वेस्ट करने ही होंगे। लमसम की बात कर रहा हूँ, मिनिमम 5,000 रुपए आप इसे लमसम कर सकते हैं। और एसआईपी करेंगे तो मिनिमम 500 रुपए से आप अपनी एसआईपी शुरू कर सकते हैं।
अब आगे मैं बढ़ूं उससे पहले आपको और जानकारी दूं, एक आपके लिए छोटी सी इंफॉर्मेशन देना चाहता हूं, आप इसमें अप्लाई कैसे कर सकते हैं वो बताना चाहता हूं। तो देखिए, अप्लाई करने के लिए सिंपल सी चीज है, आपको अपना डीमैट अकाउंट, जो भी आपका डीमैट अकाउंट है आप उसके थ्रू अप्लाई कर सकते हैं। अगर आपका डीमैट अकाउंट नहीं है तो डिस्क्रिप्शन में आपको एंजल वन का अकाउंट मिल जाएगा, लिंक मिलेगा, उस लिंक पे क्लिक करके आप अपना अकाउंट ओपन कर लीजिएगा, केवाईसी करके, और आप अपना अकाउंट ओपन कर सकते हैं। ठीक है, तो आगे बढ़ते हैं दोस्तों, और उसके बाद अप्लाई कर लीजिएगा। और साथ में जो भी भाई अपना नया पोर्टफोलियो बनाना चाहता है, आप नए हो मार्केट के अंदर, आपको अपना पोर्टफोलियो बनवाना है, आप आराम से एसआईपी करना चाहते हो, लमसम करना चाहते हो, तो आप अपना पोर्टफोलियो बनवा सकते हो, या फिर अपना पोर्टफोलियो रिव्यू कराना चाहते हो वो भी आप हमसे करा सकते हो मात्र नौ सौ निन्यानवे रुपए में। चार्जेस बहुत ही कम रखे हुए हैं मार्केट के अंदर, पूरे इंडिया में आपको सबसे कम चार्जेस मिलेंगे, सिर्फ नौ सौ निन्यानवे रुपए रखे हुए हैं। टाइम लगता है, मेहनत लगती है, लेकिन फिर भी चार्जेस इसलिए कम रखे हुए हैं जिससे कि कोई भी करा सके। ठीक है, तो आप करवा सकते हैं बहुत ईजीली। डिस्क्रिप्शन में जाके चेक कर लीजिएगा, व्हाट्सअप नंबर और ईमेल आईडी और सारी चीजें लिखी हुई हैं, प्रोसेस लिखी है, डिस्क्रिप्शन को जाके एक बार चेक कर लीजिएगा अच्छे से, उसके बाद ही अप्लाई कीजिएगा। आगे चलते हैं। अब देखिए बात करते हैं भाई जो एसबीआई इनोवेटिव अपॉर्चुनिटी fund है और ये, इन दोनों में एक्चुअल में फर्क क्या है, इन दोनों में क्या वास्ता है और क्या वास्ता नहीं है। देखिए सबसे पहली बात भाई, एसबीआई इनोवेटिव fund वो एक थीम बेस्ड fund है, और ये जो भाई fund होने वाला है इसके अंदर वर्ड देखिए आप है इनोवेशन। इनोवेशन और इनोवेटिव लगभग लगभग सेम है। ये fund भी हमारा थीम बेस्ड fund है, ये एक सेक्टर बेस्ड fund नहीं है, थीम बेस्ड fund है। इसके अंदर सेम टू सेम उसी तरीके से इन्वेस्टमेंट करी जाएगी जिस तरीके से आपकी एसबीआई इनोवेटिव अपॉर्चुनिटी fund में करी गई है। अब इसका अगर आप बेंचमार्क देखें तो बेंचमार्क है इसका निफ्टी 500, जो कि हमारा एक मल्टी कैप कैटेगरी का इंडेक्स है। इसके अंदर देश की 500 कंपनीज आती हैं, जिसमें 250 स्मॉल कैप, 150 मिड कैप और 100 लार्ज कैप होती है। देखिए इतना डिटेल में बताना इसलिए जरूरी होता है जिससे कि जो नए भाई हैं उनको भी समझ में आए। ऐसा नहीं है कि जो पुराने लोग हैं उनको तो पता ही है। तो 500 कंपनीज होती हैं जिसके अंदर इन्वेस्ट करा जाता है। तो इसके अंदर जो फंड मैनेजर है उसके पास चॉइस रहेगी कि भाई वो जो है ना इन 500 कंपनीज में से जो भी थीम है इसकी, मतलब इस जो fund है इसकी थीम है आपको मैक्सिमम ग्रोथ और मिनिमम रिस्क रहे, इस तरीके से बनाई गई है इसकी थीम। तो इसके अंदर होगा क्या, फंड मैनेजर के हाथ में सारी की सारी पावर रहेगी, वही अपने एक्सपीरियंस से अपनी नॉलेज से सिलेक्ट करेगा कि भाई आपको जो रिस्क है वो मिनिमम रहे और आपके जो रिटर्न्स है वो मैक्सिमम रहे। और Tata की आपने देखा होगा जितनी भी स्कीम से अच्छा प्रदर्शन कर रही है, ऐसा नहीं है कि भैया Tata की स्कीम अच्छा प्रदर्शन नहीं कर रही। तो रिटर्न्स जो होने वाले हैं इसके, आप मुझसे रिटर्न्स पूछना चाहेंगे तो दोस्तों इसके रिटर्न्स देखिए बिल्कुल एग्जैक्ट बताना तो बेईमानी होगी भाई। ऐसा भी हो सकता है कि जो फंड मैनेजर है वो ज्यादा स्मॉल कैप के अंदर ले ले, ज्यादा मिड कैप ले ले, लार्ज कैप कम ले, और ऐसा भी कर सकता है जो फंड मैनेजर है ज्यादा लार्ज कैप के अंदर इन्वेस्ट कर दे। लेकिन मिनिमम से मिनिमम आपको ये पंद्रह सोलह परसेंट से ज्यादा के रिटर्न दे देगा। मिनिमम बता रहा हूँ, मिनिमम आपको सोलह परसेंट से ज्यादा के रिटर्न देगा, ये पक्की बात। अब बहुत सारे भाई ऐसे हैं जो एसबीआई इनोवेटिव अपॉर्चुनिटी fund से परेशान है, वो कह रहे हैं कि भाई उसके अंदर पैसा लगा दिया था एक भाई का कल कमेंट आया कि सर मैंने 25 लाख रुपए लगाए हुए हैं एस बी इनोवेटिव fund में, मैं क्या करूं? बहुत परेशान थे वो, कह रहे थे कि उन कई मतलब एक लाख रुपए के पचास आसपास माइनस में चल रहा है। तो मैंने उनको ये सलाह दी कि सर आप टेंशन मत लो, रुको, मल्टी कैप कैटेगरी का fund है, एक तरीके से थीम बेस्ड है, लेकिन मल्टीपल सेक्टर्स के अंदर इन्वेस्टेड है, तो आप रिकवरी आराम से हो जाएगी। इसके अंदर भी ऐसे होगा, आप जो पैसा लगाएंगे इसके अंदर वो आपका आराम से 40-50 कंपनीज के अंदर इन्वेस्ट करेगा fund मैनेजर, और साथ में कम से कम 8 सेक्टर के अंदर इन्वेस्ट होगा, 8 सेक्टर्स में। तो देखिए आपका पैसा कितनी जल्दी डाइवर्सिफाई हो गया। जो भी आप हजार रुपए, दो हजार रुपए, दस हजार, बीस हजार Lumpsum करेंगे, वो आपका कम से कम 8 सेक्टर्स में बटेगा, जिसमें एनर्जी सेक्टर, IT, finance और मैन्युफैक्चरिंग और इसके अलावा बैंकिंग, मतलब जो भी सेक्टर्स हैं, जो भी सेक्टर्स हैं सबके अंदर इन्वेस्ट होगा, जो मेजर सेक्टर्स होते हैं आपके, कंज्यूमर स्टेपल्स है ना, मटेरियल, इंडस्ट्रियल, जितने भी सेक्टर्स हैं बड़े बड़े, उनके अंदर पैसा लगेगा आपका। और उसके अंदर जो टॉप कंपनीज होगी, fund मैनेजर के हो सकता है भाई, ऐसा भी हो सकता है कि उसको वो टॉप कंपनीज के अंदर इन्वेस्ट करे, और ऐसा भी हो सकता है जो टॉप स्मॉल कैप है उसमें इन्वेस्ट करे, वो fund मैनेजर के ऊपर बात है। लेकिन आपका पैसा डाइवर्सिफाई बहुत होगा। तो इन्वेस्टमेंट आप कर सकते हैं, डाइवर्सिफिकेशन करना चाहते हैं तो इस fund के अंदर इन्वेस्ट कर सकते हैं, कोई भी प्रॉब्लम नहीं होने वाली। लेकिन एक चीज का ध्यान रखिएगा, मार्केट अभी डाउन चल रही है, तो हो सकता है ये अलॉटमेंट के बाद इसका जो एनएवी है दस रुपए से नीचे भी आ सकता है। अगर मार्केट गिरती रही, जिस तरीके के हालात चल रहे हैं, अभी मार्केट डाउन है, तो भाई हो सकता है कि एनएवी दस रुपए से लिस्ट हो या दस रुपए से फिर दस रुपए नब्बे पैसे पे आ जाए, दस रुपए सत्तर पैसे, माफ कीजिएगा नौ रुपए सत्तर पैसे पे आ जाए या नौ रुपए नब्बे पैसे पे आ जाए। तो घबराने वाली कोई बात नहीं है, टेम्परेरी है, वो सब चीजें रिकवरी हो जाएंगी। ठीक है दोस्तों, तो ये सारा का सारा इसका मैंने जो डिटेल थी आपको देने की कोशिश करी है, मैक्सिमम चीजें इसके अंदर कवर कर ली है। और एक चीज बताना चाहता हूँ, चैनल को सब्सक्राइब करे बिना बिल्कुल मत जाइएगा। साथ में कुछ क्वेश्चन पूछना चाहते हैं तो कमेंट कर सकते हैं, और Portfolio Review करवाना है या नया बनवाना है उसके लिए मैंने आपको चार्जेस बता दिए हैं, डिस्क्रिप्शन जाके चेक कर लीजिएगा, अच्छे से डिस्क्रिप्शन पढ़ लीजिएगा, उसके बाद अप्लाई कीजिएगा। ठीक है, आज के लिए दोस्तों जय श्री राम, वंदे मातरम।